इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं प्रतिभा सिंह जी, बेटे विक्रमादित्य के साथ में नामांकन के लिए पहुँचे हैं। मैम, सबसे पहले एक बड़ा दिन आपके लिए भी बेटे के नामांकन में शामिल हो रहे हैं लोकसभा चुनाव।
हम हम सबका आशीर्वाद इसके साथ है। जनता, देवी देवताओं का आशीर्वाद है, हिमाचल की जनता का आशीर्वाद है। उन्हीं आशीर्वाद को लेकर अब हम मैदान में उतरने जा रहे हैं। अपना नामांकन पत्र दाखिल करेंगे और उसके बाद जनता की सेवा में, जनता के काम में हमने जुटना है। जो हमारा मुख्य मुख्य लक्ष्य है कि हमने हिमाचल प्रदेश का विकास करना है।
मैम, अगर हम जो विपक्षी पार्टी की बात करें, यहाँ पर जो बीजेपी मुख्य तौर पर नजर आ रही है, तो वो तो आरोप ये लगा रही है कुछ महीने पहले तक पार्टी में बगावत थी, आप भी नाखुश नजर आ रही थी लीडरशिप से, तो आखिर ये कैसे, क्या हो गया है या कैसे मैनेज हो रहा है?
देखिए, ये कोई नाखुश की बात नहीं है। अपनी बात रखना कोई नाराज़गी नहीं है। हमने अपनी बात रखी, मेरे को, मुझे प्रदेश प्रदेश का अध्यक्ष बनाया।
जी।
पार्टी का मान सम्मान रखना, पार्टी के लोगों का मान सम्मान रखना मेरा कर्तव्य था। तो उस बात को मैंने हाईकमांड के सामने रखा, तो इसमें कोई नाराज़गी मैंने ना जाहिर की और ना ही मेरी कोई किसी से नाराज़गी है।
कहा यह जा रहा था कि विक्रमादित्य का कद आगे बढ़े और ज़्यादा जो है जिम्मेदारियां मिलें, इन चीज़ों को लेकर के उस दौरान मतभेद थे?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं था, ऐसा कुछ नहीं था, ना कोई मतभेद थे।
अच्छा।
मैं पहले भी आपको कह चुकी हूँ, अभी भी कह रही हूँ कि सरकार के साथ हमारा कोई मतभेद नहीं था। सरकार भी हमने ही बनाई है, कांग्रेस की सरकार है, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की वजह से आज सरकार वहाँ पर है।
जी।
तो कोई भी हमारी बात हो, हमारा विकास के कार्य हो, हमने सरकार के समक्ष ही रखने हैं और सरकार ने बहुत कार्य किए भी हैं। इन पंद्रह महीनों में सरकार के विकास के कार्य हमको नजर आए और आपदा के टाइम सरकार ने जो काम किया है वो हिमाचल प्रदेश की जनता जानती है। उसका बखान करना और ज़्यादा उसकी चर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे
लेकिन मैम, तो फिर जो है आखिर हिमाचल की चार सीटों पर और देश में क्या माहौल देख रहे हैं?
मुझे लगता है कि अब कांग्रेस की तरफ काफ़ी रुझान है लोगों का और खासकर मैं हिमाचल प्रदेश की बात करूंगी कि हिमाचल प्रदेश की जनता जानती है कि बहुत लंबे अरसे तक हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की प्रदेश की सरकार रही और माननीय मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह जी छह मर्तबा यहाँ पर रहे और उनके कार्यकाल में जो विकास हुए हर क्षेत्र में उसको लोग भलीभांति जानते हैं।
जी। मैम, इसके साथ में एक आज ही एक रिपोर्ट आ गई जिसमें कहा गया है कांग्रेस की, आप जिस सरकारों की बात कर रही हैं, कांग्रेस की सरकार जब तक रही है 2014 तक, उस दौरान तक देश में हिंदू जो है जो
ये रिपोर्ट कहाँ से आई? रिपोर्ट बनाने वाले भी तो यही लोग हैं। ये रिपोर्ट जो है केवल चुनावों के उसके लिए बनाते हैं। ये रिपोर्ट आज से दो साल पहले, तीन साल पहले क्यों आई, जब बिल्कुल चुनाव सिर के ऊपर है, जब इनका जो है वो जीडीपी का मसला फेल हो गया है, इनकी पांचवी विश्व की सबसे बड़ी इकोनॉमी बनाने का मसला फेल हो गया है, लाभार्थियों का मसला फेल हो गया है, तो अब फिर से अपनी पुरानी राजनीति पे आ गए हैं, हिंदू मुसलमान की राजनीति पे आ गए हैं, क्योंकि उनको दिख रहा है कि ज़मीन नीचे से खिसक रही है, इसलिए ये रिपोर्ट आई है। इस रिपोर्ट की कोई मान्यता नहीं है। ये रिपोर्ट जो है वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय से आई है।
बस एक सवाल और, कंग, कंगना को लेकर के क्या कहेंगे? कंगना जो आपके प्रतिद्वंदी हैं, चुनाव प्रचार में उतर चुकी हैं।
अपनी फिल्म की तैयारी करो, वापस बॉलीवुड जाने की तैयारी करो।
अपनी फिल्म की तैयारी करें, वापस बॉलीवुड जाने की तैयारी करें, ये कहना है विक्रमादित्य का, जो कांग्रेस के उम्मीदवार के तौर पर नामांकन जिन्होंने किया है। और उनका साफ तौर पर यह कहना है कि देश में जो गंभीर मुद्दे हैं उनसे ध्यान भटकाने के लिए इस तरीके की रिपोर्ट्स लाई जा रही हैं और वो जनता के, हिमाचल की जनता, मंडी की जनता के हित के मुद्दे उठाने के लिए मैदान में है। सहयोगी कैमरा पर्सन मान बहादुर के साथ अंकित गुप्ता, ABP news, मंडी।